इस दुनिया में कई ऐसे अनोखे जीव हैं जो प्रकृति के नियमों को चोनोती देते हैं ऐसा ही एक जीव विज्ञानिकों के हाथ लग गया जिसे देखर लगता है कि यह साइध हमारी दुनिया का नहीं है इसका मुँ का हिसा एक बत्तक का है बाकी सरीर इसी सील मचली जैसा है यह सतंदारी जीव है जो अपना बच्चा अंडा के रूप में देता है और इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह जीव गाए बकरी की तरह दूद भी देता है जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने यह जीव सबसे ज़्यादा पानी में रहना पसंद करता है पर इसके अलावा जो इसकी खासियत है इसके बारे में क्या ही कहना क्योंकि दोस्तो यह जीव दूद दे सकता है अपने बच्चों को दूद पिला सकता है यह एक अनोखा मिश्रण है जिसका सरीर मचली का और मूँ बत्तक का है दोस्तो 1799 में जब पहली बात इस जीव का जीव आसम विज्यानिकों को मिला तो वो हैरान हो गए क्योंकि यह जो जीव है इस जीव का सरीर एक उदिविलाओ जैसा है दरसल उस समय लगता था कि इस जीव का सरीर अलग-अलग दो जीवों के सरीर से मिलके बना है लेकिन जब इस पर रिसर्च किया गया तो पता चला यह जीव तो एक ही है सुरू सुरू में 1799-1800 के बीच इसका कंकाल मिला तब बेग्यानिक हैरान थे पर कुछ साल बाद जब यह जीव जीव जिन्दा ही मिल गया तब बेग्यानिक अभ हैरानी के साथ सदमे में भी चले गए यह बहुती क्यूट होते हैं पर केवल देखने में क्योंकि लैप्टस दुनिया के उन अनुखी जीवों में से एक है जो अपनी रक्षा करने के लिए जहर का भी इस्तमाल करते हैं पर एक मिट इसके मुँ में या फिर इसके दात में जहर नहीं होता है जहर होता है पर इसके पीछले पैर के एक इंडी में काटा होता है जिसमें यह जहर होता है अपनी रक्षा के लिए यह लैपटस इस काटे का इस्तमाल करते हैं और दुस्मन के सरीर में घुशा देते हैं हाला कि इंसानों को इससे डरने की बात नहीं है लेकिन अगर यह इंसान को काट ले इसका पोईजन आपके सरीर में चला जाए तो इतना दर्द होगा इतना दर्द होगा कि आप बरदास नहीं कर पाएंगे धन्यवाद गाइस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक क